दोस्तों, दिल्ली में हुए निर्भया दुष्कर्म के बाद देश का सबसे बड़ा दुष्कर्म केस बना कोलकाता का रेप मर्डर केस। अब दोस्तों, इस घटना से पूरा देश जहां आक्रोश में है, वहां सरकारें और बड़े बड़े नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। पहले दोस्तों, इस केस की जांच पुलिस के पास थी। कोलकाता पुलिस से इस जांच को लेकर CBI को सौंप दिया गया। फिर इसके बाद में कोर्ट के आदेश पर पॉलीग्राफ टेस्ट किया गया और अब पॉलीग्राफ टेस्ट में क्या चीज सामने आई है, यह देखकर आप भी चौंक जाएंगे। दरअसल दोस्तों, जिसको आरोपी माना जा रहा है उसने अब एकदम से पूरा माहौल ही बदल दिया है। उसने सारे बयानों से इनकार कर दिया है। उसने कहा है कि मैं सेमिनार हॉल में गलती से चला गया था, मैंने वहां पर डॉक्टर की बॉडी पड़ी हुई देखी, इससे मैं घबरा गया और मैं वहां से भागने लगा, इससे मेरा ब्लूटूथ डिवाइस वहीं पर गिर गया। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इस पूरी खबर को डिटेल से। दरअसल दोस्तों, कोलकाता रेप मर्डर केस के आरोपी संजय रॉय ने ट्रेनी डॉक्टर की मौत को लेकर नया दावा किया है। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक उसने पॉलीग्राफी टेस्ट में CBI को बताया कि 8 अगस्त की रात वह गलती से सेमिनार रूम में घुसा था। आरोपी के अनुसार एक मरीज की हालत खराब थी, उसे ऑक्सीजन की जरूरत थी, इसलिए वो डॉक्टर को ढूंढ रहा था। इसी दौरान थर्ड फ्लोर पर सेमिनार रूम में गया, वहां ट्रेनी डॉक्टर की बॉडी पड़ी थी। उसने शरीर को हिलाया लेकिन कोई मूवमेंट नहीं हुआ, इससे वह घबरा गया और बाहर भागा। इस दौरान किसी चीज से टकराकर वह लड़खड़ाया और उसका ब्लूटूथ डिवाइस वहीं गिर गया। आरोपी ने दावा किया कि वह ट्रेनी डॉक्टर को पहले से नहीं जानता था। उसने बताया कि घटना के दिन अस्पताल के गेट पर कोई सिक्योरिटी नहीं थी और न ही किसी ने उसे रोका। अब दोस्तों, यह खुलासे उसने पॉलीग्राफी टेस्ट में किए हैं। अब दोस्तों, पॉलीग्राफी टेस्ट को अगर सही माना जाता है तो उसके हिसाब से तो यह बेकसूर है, लेकिन ऐसा नहीं है। कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि पॉलीग्राफी टेस्ट पूरी तरह से ठीक नहीं है। हालांकि इसको एक सबूत के तौर पर देखा जा सकता है, लेकिन इसके आधार पर जस्टिस नहीं किया जाता। अगर सिर्फ इसी की बात माने तो यहां पर तो वह दुष्कर्म और हत्या से पूरी तरह से इनकार कर रहा है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, यह घटना आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में 8 और 9 अगस्त की रात को हुई थी, जहां पर 31 साल की ट्रेनी डॉक्टर का रेप और मर्डर हुआ था। 9 अगस्त की सुबह डॉक्टर की बॉडी मिली थी। इसके बाद देश भर के डॉक्टर सड़क पर उतर आए थे। सुप्रीम कोर्ट की अपील के बाद कई अस्पतालों के डॉक्टरों ने हड़ताल कैंसिल कर दी थी। हालांकि बंगाल में प्रदर्शन फिर भी जारी थे। कलकत्ता हाईकोर्ट के आदेश पर CBI मामले की जांच कर रही है। एजेंसी ने 29 अगस्त को अस्पताल के दो सिक्योरिटी गार्ड का पॉलीग्राफ टेस्ट यानी कि झूठ पकड़ने वाला टेस्ट किया था। दोनों गार्ड्स उस रात अस्पताल के मेन गेट पर तैनात थे। संजय अपनी बाइक से आया और गाड़ी पार्क करके थर्ड फ्लोर पर चला गया। CBI ने 25 अगस्त को सेंट्रल फॉरेंसिक टीम की मदद से कोलकाता की प्रेसिडेंशियल जेल में संजय का पॉलीग्राफी टेस्ट किया था। अधिकारियों ने करीब तीन घंटे उससे सवाल जवाब किए। संजय सहित अब तक कुल 10 लोगों का पॉलीग्राफ टेस्ट हो चुका है। इसमें आरजी कर के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष, एएसआई अनूप दत्ता, चार फेलो डॉक्टर, एक वॉलंटियर और दो गार्ड्स भी शामिल हैं। इसी टेस्ट के बाद यह खुलासा हुआ है।
वहीं दोस्तों, दूसरी ओर कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने पीड़िता के माता पिता के नजरबंद होने का दावा किया है। अधीर रंजन ने शनिवार को कहा कि उन्होंने ट्रेनी डॉक्टर के परिवार से मुलाकात की, पुलिस ने उन्हें नजरबंद करके रखा हुआ है, उन्हें घर से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा, चारों ओर मोर्चाबंदी कर दी गई है, सीआईएसएफ को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। वैसे दोस्तों, जिस तरीके से इस केस में नए नए खुलासे होते जा रहे हैं, उस हिसाब से ऐसा नहीं लगता है कि इस केस का नतीजा जल्दी निकलने वाला है। यह केस लगता है कि शायद लंबा चल सकता है, क्योंकि यहां पर आरोपी अपने गुनाह को कबूल नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, यह थी कोलकाता केस से जुड़ी हमारी छोटी सी अपडेट। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही इस तरह की काम की इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। धन्यवाद।